तो भाई पिछली बार हमने एक पतंग बनाया था जो की पाउड था एक DC मोटर से और वो भी एक छोटा सा मोटर जो की बहुत ही कमाल तरीके से चल रहा था और वो हमारे पतंग को अच्छे से उड़ा पा रहा था ठीक है तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं कि आज हम एक बड़े साइज का पतंग बनाये तो पतंग मैंने पहले से ही बना लिया है उसमें मोटर मोटर सब कूछ लगा दिया है मैं आपको दिखाता हूँ कि वह किस तरीके का है और देखना ये है कि वह जो पतंग है वो हमारे छोटे वाले पतंग की तरह उड़ता है या फिर नहीं, तो चलो मैं आपको सिधा पतंग दिखाता हूँ, तो भाई ये है वो पतंग, अभी आप देखो, ये है एक बड़े साइस का पतंग, और उसमें हमने लगाए एक बड़े साइस का मोटर, मैं आपको दिखा दूँ, ये जो पतंग है, ये हमने किस तरीके सेट क ये है, ये है एक लकड़ी, अभी लकड़ी इसमें हमने लगाया है स्टेविलाइजिंग के लिए, ताकि हमारा जो ये फैन है, वो पतंग को स्टेविलाइज करे रहे है, और अच्छे सुड़ा पाए, और ये आप देख सकतो, ये है मोटर जो कि चलेगा 12 वोल्ट से, और ये हमारी पूरी की पतंग, ठीक है, तो अभी बात आती इसको ट्रायल करने का, तो हम इसमें लगाएंगे 12 वोल्ट की सप्लाई, यानि की वायर दो, और फिर उसमें लगाएंगे बैटरी, और देखते ही, ये जो पतंग है, ये उड़ता है या नहीं, ठीक है, ये हमने दो ये चलने लगता है, ठीक है, तो चलो इसको उड़ाते हैं, और देखते हैं, ये सच में काम करना है या फिर नहीं, तो अभी वारी यह से उड़ाने की, तो चलो उडाते हैं, और ये में अन करता हैं इसको कर दो करने के बाद हमारो जो फैने वो तूट चुका है और वी इसको ऐसे चला कर देखते बहुत फणी लगेगा आप देखो यह पूरे का पूरा पतंक जो है वो पूरा वाइब्रेट हो रहा है अगर मैं ट्राइकर उड़ाने का देखते हैं नहीं उड़ पा रहा है तो दूस्तों आज का वीडियो यही था उम्मीद करते हो आपको पसंद आया होगा अमर जो पतंक वो फ्लाइ तो कर रहा था लेकिन उतने अच्छे से नहीं कर पा रहा थे जितने अच्छे से हमने सोचा था बट फिर भी जो था यही था उम्मीद करते हो आपको वीडियो पसंद आया है और अगर आया है तो वीडियो को लाइक करो और हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करो ह हम मिलते हैं आप से नए वीडियो में तब तक लिए बाइव मैं